जल है तो कल है प्रिध्वी पर जीवन की निरता के लिए जल बहुत आविश्यक्ता है जल ही पशु, पक्षी, पेड, पौधे, मनुश्य की आधारबूत आविश्यक्ता है सेंट फ्रांसिस वर्ड स्कूल में चाचरों को जल सरक्षन की आविश्यक्ता से अविगत कराने के लिए विभिन गति विध्यों का आयोजन कराता रहा है जिन में से मुखे है और ध्योगिक भ्रमन कारिकरां जिसके अंतरगत चात्रों ने जल सरक्षन प्रणाली के विश्य में जानकारी प्राप्ष व्रक्षारोपन कारेकरम पेड़ पौधे लगाने से धर्टी में जल का स्थर पढ़ता है इसी कारण जल सरक्षन की सिक्षा देते हुए हमारे सेंट फ्रांसेस वर्ल्ड स्कूल में लगातार व्रक्षारोपन का कारेकरम किया जाता रहा है इस व्रक्षारोपन की मुहीब में विध्याले के डारेक्टर पादर निर्मल राज हॉर्मिस जी और प्रधाना चार्य श्रीमती मनीशा जेन जी के द्वारा विध्यार्टियों सहिट व्रक्षारोपन कर उस्थह बढ़ाया छात्रों के द्वारा क्याम्पेन हमारे सेंट फ्रांसेस वर्ल्ड स्कूल में जल पचाओ अभ्यान के तहट सभी विध्यार्टि को समय समय पर जल सचन सयंत्र से संबंदित जानकारी दी जाती है कक्षा में कराई गई गते विध्या सेंट फ्रांसेस गुल स्कूल में शिक्षकों के द्वारा छात्रों को जल सरक्षन के लिए रोदसाहे किया जाता रहा है प्राते हैं काली सब्हाँ जिसके अंतरगत छात्रों को लगतार जल सरक्षन से संबंदित बातों का ज्ञान कराने के लिए पब्लिक सी माई माउ नुकर्नाटर स्टूडेंट स्पीच एवं अन्य गती विध्यों का प्रदर्शन लगतार किया जाता रहा है अंतराश्टिय ब्रिटिश कांपिश जिसके अंतरगत सेंट फ्रांसिस वर्ल्ड स्कूल के छात्रों ने अन्य देशों के विध्यातियों के साथ जल सरक्षन से संबंदित विचारों का आदान प्रदान इस अभ्यान के तहट विभिन विभिन कारेकरों मों से जुड़े विशे विशे शग्यों को विध्याले में छात्रों का उत्सहा वर्दन करने के लिए अमंत्रिक किया जाता रहा है जल संरक्षन की ओर उठाए गए अन्य का दम विध्याले में उपस्ते हर्वल सस्टेन इम्म्यूनिटी गार्डन के अंतरगर्द जल संरक्षन के लिए मटका विधी द्वारा रक्षा रोपन किया गया है सिक्षकों द्वारा विध्यार्टियों को जल अवशक्ता अनुसार उप्योग करने की तथा दुरुप्योग ना करने की सीख दी जाती है विध्यार्टियों द्वारा शेश जल को संचे करने की उचित व्यवस्ता विध्याले में की गई है उस जल का सत उपियोग हमारे विध्याले में उपचने इहा गार्डन तथा इम्म्यूनिटी गार्डन में लगे पौधों की सिचाई के लिए किया जाता है जल सरक्षन इस मुहीम को आगे ले जाते हुए हमारे विध्याले के प्रांगण में भविशेकाल में रेपिरिगेशन तथा रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम की उचे त्व्यवस्था करने का प्रापधान है तथा विध्यातियों के उत्सहा वर्थन के लिए अन्य कई कार्यशालाओं को आयोचित करने का प्रापधान है स्कूल ग्रीन अवर्ड विध्याले के हरित वातवरण को देख कर अंतराष्ट्य स्थर पर सस्टेनबलिटी इनोवेशन अवर्ड द्वारा सेंट फ्रांचेस वर्ड स्कूल को नाशनल ग्रीन अवर्ड से पुरुस्क्रित किया गया सेंट फ्रांचेस वर्ड स्कूल हमेशा से ही जल सरक्षन, व्रक्षा रोपन, वातवरंच स्वच्चता एवं पर्यावरंच सरक्षन के लिए सजग रहा है और आगे भी इसी शपत का पालन करते हुए विध्याले सदा ही इसी दिशा में आगे बढ़ता रहेगा धन्यवाद